मेरा नाम है वीजे पाल और यहा है मेरी सेकंड वीडियो जिसमें आपने बता रहेंगे डिस्टेंपर के बारे में हमारी पहली वीडियो में हमने बताया था आपको समोसम के बारे में इस वीडियो में हम बताएंगे आपको डिस्टेंपर के बारे में वो उसके base की वज़े से ही आएगी अब distemper ऐसी quality में आने लग गए कि आप उसको अंदर की वज़ाए बहार भी लगा सकते हैं मनलब अंदर बहार दोनों जगए उसको यूज कर सकते हैं बर जादा तर जो distemper होता है वो interior product होता है मनलब अंदर के लिए हम उसको यूज करते हैं आप देख सकते कि जैसे कि पेंट की जो smoothness होती है जो पनीस होती है वाज कल जो extended level के जो distemper आते हैं उसमें आपको distemper के अंदर भी मिल जाती है तो आपको यह केजी के हिसाब से मिलता है आपको मिलता है यह 1 kg 5 kg और 10 kg 20 kg 20 kg जो है इसकी पैकिंग सबसे बड़ी है तो इसे बड़ी इसकी पैकिंग नहीं आती distemper के अगर हम covering की बात करते है तो distemper अगर आप सीधा दिवार पे यानि आप सिमेंट पे direct अगर distemper को apply कर रहे है बिना किसी surface खोट के तो वो surface खुर्द्रा होने के कारण आपको covering कम मिलेगी तो लगबग आपके 3 kg के अंदर एक 10 by 10 की दिवार जो है आपकी cover हो पाएगी अगर आप उसी wall putty से आप उसको surface देते है जिससे की smoothness भी आपको मिलेगी और उस smoothness के कारण जो आपका distemper है उसकी quantity भी दिवार पे कम लगईगी मितलब आपको ज़्यादा फाइदा होगा कम distemper में ज़्यादा area cover होगा if you like this video please subscribe my youtube channel अपना वोच्टोडियो thank you keep watching